हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका आपके अपने NS Learning यूट्यूब चैनल पर। तो ये है हमारी सिक्सटीन्थ क्लास, फिफ्टीन क्लास हम पूरी कर चुके हैं। आज हम देखेंगे धारा नंबर 29 और 1 से लेकर के 28 तक धाराएं हम कंप्लीट कर चुके हैं। I hope आपको ये सब याद हो गई होगी। और Chapter-4 में आज हम कंटिन्यू करते हैं धारा नंबर 29। तो अगर आप वह पाना चाहते हैं जो आज तक नहीं पाया, तो आपको वह काम करना पड़ेगा जो आज तक नहीं किया। इसी मोटिवेशन के साथ शुरू करते हैं। Chapter number 4, management of cooperative societies, समितियों का प्रबंधन। धारा नंबर 29, 29 धारा है नॉमिनेशन बाय द गवर्नमेंट, यानी कि सरकार द्वारा नामांकन, यानी कि सरकार की तरफ से सहकारी समितियों में कुछ व्यक्ति अब नियुक्त किए जाते हैं, उसी के बारे में आज हम यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। धारा 29 की उपधारा 1 देखते हैं कि जहां सरकार ने एक सहकारी समिति की शेयर पूंजी की सदस्यता ली है, यानी कि अगर कोई सहकारी समिति है तो उसकी जितनी भी शेयर पूंजी है वहाँ पर जो सरकार है उसने भी अपना निवेश किया है। ठीक है, दूसरा पॉइंट आता है शेयर पूंजी के निर्माण या वृद्धि में अप्रत्यक्ष रूप से सहायता। वही है कि सहकारी समिति की जितनी भी पूंजी है उसका जो निर्माण करवाने में या फिर उसमें इंक्रीमेंट करवाने में, इंक्रीज करवाने में कि जितनी भी पूंजी है वो क्या हो जाए, बढ़ती जाए, जमा पूंजी, उसमें भी अप्रत्यक्ष रूप से जो सरकार है वो यहाँ पर सहायता करती है। थर्ड, थर्ड पे चलते हैं, सहकारी समिति द्वारा जारी किए गए ऋण पत्रों के मूलधन और ब्याज के भुगतान की गारंटी। और फोर्थ पॉइंट ये कहता है कि ऋणों और अग्रिमों पर ब्याज के भुगतान की गारंटी, यानी कि यहाँ पर दो कंडीशन होती है कि सहकारी समिति क्या करती है, कई बार लोन देती है तो कई बार लोन लेती है। ठीक है, तो दोनों ही केस में जो गवर्नमेंट होती है यहाँ पर एज ए गारंटर काम करती है। जिस तरीके से आप कहीं पे लोन लेने जाते हैं, सपोज आप बैंक में जाते हैं, ठीक है, आप यहाँ पे कहाँ गए, बैंक में गए, बैंक में आप लोन लेने गए तो वहाँ पर आपसे फॉर्म भरवाया जाता है। तो फॉर्म में क्या होता है कि कम से कम जैसे कि वहाँ पे मांगा जाता है कि आपके जो दो गारंटर हैं उनका नाम यहाँ पर आप दीजिए, कि अगर आप लोन की भरपाई नहीं कर पाते हैं तो ऐसे केस में वो लोग वहाँ पर जिम्मेदार होते हैं। सेम इसी तरीके से यहाँ पर भी गवर्नमेंट गारंटर के रूप में अपनी जिम्मेदारी लेती है। तो ये चारों चीज़ें हैं। अगर ऐसा सरकार करती है तो सरकार को पावर मिल जाता है कि वह तीन व्यक्तियों को, अधिकतम तीन व्यक्तियों को वहाँ पर नियुक्त कर सकती है सहकारी समिति में। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, वेरी इंपॉर्टेंट। धारा नंबर 29। चलते हैं आगे।
धारा नंबर 29 की उपधारा दो देखते हैं। देखिए उपधारा दो में जहां सरकार ने पाँच लाख रुपए या उससे अधिक किसी सहकारी समिति की शेयर पूंजी की सदस्यता ली है। देखिए यहाँ पर एक फिक्स पॉइंट आ गया है कि पाँच लाख रुपए या उससे अधिक की पूंजी अगर सरकार यहाँ पर निवेश करती है, ठीक है, एक केस ये हो गया, तो क्या होगा, सरकार जो है उपधारा एक के तहत नामित लोगों के अलावा, हमने देखा था पिछली धारा में कि सरकार अधिकतम तीन लोगों को नियुक्त कर सकती है, लेकिन उनके भी अतिरिक्त किसी अन्य सदस्य को नामित, ठीक है, और उसे ऐसी समिति के मुख्य अधिकारी के रूप में नियुक्त कर सकती हैं। जो गवर्नमेंट है एक और सदस्य को यहाँ पर नियुक्त कर सकती है और वो सदस्य किस रूप में होगा, एज ए सीईओ। उस सहकारी समिति का क्या बन जाएगा, वो सीईओ बन जाएगा यदि सरकार पाँच लाख रुपए या इससे अधिक का निवेश करती है। ओके, साथ ही एक पावर और मिल जाती है सरकार को कि यहाँ पर मुख्य कार्यकारी अधिकारी की सहायता के लिए अन्य कार्यकारी अधिकारी को भी नियुक्त किया जा सकता है। ठीक है, धारा नंबर 29 थ्री, सरकार द्वारा नामित या नियुक्त प्रत्येक व्यक्ति सरकार के प्रसाद पर्यंत के दौरान पद धारण करेगा। इसको समझते हैं एक एग्जाम्पल से। अभी जो हमारा राज्य है राजस्थान राज्य, यहाँ पे किसकी सरकार है, यहाँ पे है हमारे कांग्रेस की सरकार। ठीक है, अब यहाँ पर जो सहकारी समिति का सीईओ होगा वो किसकी तरफ से नियुक्त होगा, कांग्रेस सरकार की तरफ से। ठीक है, जैसे ही ये सरकार चेंज होगी वैसे ही ये जो सीईओ है वो भी चेंज हो जाएगा, ऑटोमेटिकली इसका पद निरस्त हो जाएगा, मतलब ये अपने पद से हट जाएंगे और नए सीईओ यहाँ पर आ जाएंगे जैसे ही नई सरकार यहाँ पर आती है। ठीक है, तो कहने का मतलब जिस सरकार ने नियुक्त किया है उस सरकार के प्रसाद पर्यंत तक वो पद धारण करेंगे। कौन करेंगे, जो भी नॉमिनेटेड पर्सन है सरकार द्वारा। Okay, so now come on धारा नंबर 29 फोर। धारा नंबर 29 फोर में एक मुख्य कार्यकारी अधिकारी की नियुक्ति होती है। ओके, मुख्य कार्यकारी की मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी आप समझते ही हैं सीईओ, और इन सब की परिभाषा हम पहले ही पढ़ चुके हैं। तो ऐसी नियुक्ति से ठीक पहले वाला, कौन सा वाला, ठीक पहले वाला जो सीईओ है वो अपने पद पर नहीं रहेगा। देखिए यहाँ पर क्या कर रही है गवर्नमेंट जो है उसको पावर मिल गई है कि वो अपनी तरफ से एक व्यक्ति नियुक्त कर सकती है। तो गवर्नमेंट ने किसको नियुक्त कर दिया, सीईओ को नियुक्त कर दिया अपनी तरफ से। तो इस केस में जो पहले वाला जो सीईओ होगा, जो फॉर्मर सीईओ है सहकारी समिति का, वो यहाँ पर अपने पद पर नहीं रहेगा, क्योंकि यहाँ पर आ चुका है अब गवर्नमेंट द्वारा नियुक्त नया सीईओ, तो ऑटोमेटिकली ये यहाँ से हट जाएंगे।
धारा नंबर 29(5 की बात कर लेते हैं। इस धारा के तहत नियुक्त मुख्य कार्यकारी अधिकारी, वापस बात किसकी हो रही है, सीईओ साहब की बात यहाँ पे हो रही है, हमारे चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और कार्यकारी यानी कि एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की सेवा की जो नियम और शर्तें होंगी वो ऐसी होंगी जो सरकार द्वारा निर्धारित होंगी। यानी कि सीईओ और कार्यकारी अधिकारी जो एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं उन दोनों की जो सर्विस होंगी उनमें जो भी rules and regulations, terms and conditions होंगी वो कौन निर्धारित करेंगे, खुद गवर्नमेंट यहाँ पर निर्धारित करेंगी। ओके, साथ ही यहाँ पर जो उनकी सैलरी का भुगतान होगा, किसका, सैलरी का, उनकी जो भी पारिश्रमिक बनेगा तो वो उसका भुगतान कौन करेंगे, ध्यान रखिएगा सोसाइटी की निधि से वहाँ पर भुगतान होगा। तो ये बात ध्यान में रखने योग्य है, इसे ज़रूर ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट पे चलते हैं। यहाँ पर धारा 29 के दो पार्ट हैं, part A and part B. तो हम पढ़ लेते हैं पार्ट ए, सहकारी समितियों के अधिकारी एवं कर्मचारी। तो इस अधिनियम में अन्यत्र किसी बात के होते हुए भी, जो हमने अभी अधिनियम पढ़ा है इसके होते हुए भी रजिस्ट्रार ऐसी सोसाइटियों के सुचारू संचालन में या फिर सदस्यों के हित में, जो भी सोसाइटी के सदस्य हैं उनके हित में क्या कर सकता है, सेवा शर्तों के संबंध में निर्देश जारी कर सकता है। तीन चीज़ों पे फोकस कीजिएगा कि ये सारी चीज़ें तो हो गई कि गवर्नमेंट इनको अपॉइंट कर सकता है, सीईओ बना सकता है, ठीक है, सीईओ के हेल्प के लिए ईओ हो सकता है, साथ ही तीन सदस्य भी वो निर्धारित कर सकते हैं। इन सब के होते हुए भी जो यहाँ पर रजिस्ट्रार होते हैं वो निर्देश जारी कर सकते हैं ताकि सोसाइटियों का जो संचालन है वो अच्छी तरीके से होता रहे और सदस्यों के हित भी होता रहे। नेक्स्ट जो रजिस्ट्रार है वो क्या करता है, यहाँ पर जो भी भर्तियाँ होंगी सहकारी समिति में, जो भी पारिश्रमिक देना होगा, जो भी स्थानांतरण की बात होगी और इसी तरीके के जो अन्य मामले होंगे इसके संबंध में भी दिशा निर्देश रजिस्ट्रार जो है वो जारी कर सकता है। ओके, पार्ट ए के बाद अब हम पढ़ते हैं पार्ट बी, धारा 29 पार्ट बी, सहकारी समितियों के भर्ती बोर्ड का गठन। देखिए यहाँ पे बोर्ड की बात हो रही है तो आप सब समझते ही होंगे बोर्ड का मतलब। तो सहकारी समितियों के कर्मचारियों की भर्ती के लिए चयन के लिए एक सहकारी भर्ती बोर्ड होगा और जनरली इस सहकारी भर्ती बोर्ड को क्या कहा जाता है, ओनली बोर्ड ही कहा जाता है। जैसे कि आप सभी आप लोग क्या बनने वाले हैं, सहकारी समितियों के कर्मचारी बनने वाले हैं, ठीक है। तो आपका जो चयन होगा वो इसी बोर्ड के माध्यम से होगा। तो यहाँ पे जो भी नोटिफिकेशन वगैरह जारी होते हैं, ठीक है, जो भी सारी चीज़ें हैं, आपको चयन करने की जो प्रक्रिया है, जो भी पेपर्स होने हैं, जो भी इंटरव्यू होने हैं, वो सभी किसी के माध्यम से होंगे, इस बोर्ड के माध्यम से होंगे।
सेकंड पॉइंट यहाँ पे ये रहता है कि बोर्ड में क्या होता है, एक अध्यक्ष होते हैं, प्रेसिडेंट होते हैं और दो अन्य मेंबर यहाँ पे होते हैं और सरकार द्वारा निर्धारित तरीके से इनका गठन किया जाता है। तो ध्यान रखिएगा, ये जो बोर्ड बनता है सरकार के द्वारा ही निर्धारित तरीके से इसका गठन होता है। उनतीस बी को कंटिन्यू करते हुए पढ़ते हैं point number three. Point number three में जो बोर्ड है वो संबंधित सह समितियों की आवश्यकता को देखते हुए उम्मीदवारों की शॉर्ट लिस्टिंग के लिए क्या करता है, उनका चयन मानदंड निर्धारित करता है कि किस आधार पर विद्यार्थियों का चयन किया जाए और जो भी इसकी प्रक्रिया होती है वो तय करने की शक्ति किसके पास होती है, बोर्ड के पास में होती है कि आपकी कट ऑफ क्या रहनी चाहिए, क्या रहने वाली है। जैसे कि यहाँ पे अलग-अलग कैटेगरीज के लिए आजकल पहले से ही निर्धारित कर ली जाती है कि एटलीस्ट फोर्टी परसेंट तो आपके नंबर आने ही चाहिए, थर्टी परसेंट तो आपके मार्क्स होने ही चाहिए। ओके, तो ये सारे जो मानदंड वगैरह होते हैं ये भी तय कौन करता है, यहाँ पे बोर्ड ही तय करते हैं। तो जहाँ फोर्थ पॉइंट हम पढ़ते हैं, बोर्ड जो है लिखित परीक्षा आयोजित करने का यदि निर्णय लेता है, यदि बोर्ड ये कहता है कि यह डायरेक्ट रिकमेंडेशन के द्वारा आपको भर्ती नहीं करनी है, आपको यहाँ पे क्या करनी है, लिखित परीक्षा आयोजित करवानी है, तो लिखित परीक्षा आयोजित करवाने का निर्णय बोर्ड ले लेता है। और ये जो परीक्षा है वो या तो इसे स्वयं भी कर सकता है या फिर किसी स्वतंत्र एजेंसी यानी कि कोई भी थर्ड पार्टी के माध्यम से यहाँ पर जो है परीक्षा आयोजित करवा सकता है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जो आपकी परीक्षा होनी है वो कौन करवाएगा, यहाँ पे ये बोर्ड ही करवाएगा। तो ध्यान रखिएगा, ये जो चयन की प्रक्रिया होती है किसमें आती है, धारा नंबर 29 में। ओके, तो बोर्ड में कौन-कौन होते हैं, ध्यान में रखने वाली बात यह है कि बोर्ड में अध्यक्ष होते हैं, दो अन्य मेंबर होते हैं और बोर्ड क्या-क्या काम करता है ये आपको पता होना चाहिए। Thanks for watching this video और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you.